मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सीटें नहीं मिलने से नाराज समाजवादी पार्टी अब राजस्थान में भी कांग्रेस को चुनौती देने की तैयारी कर रही है. सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने राजस्थान की पांच सीटों पर उम्मीदवार उतारने का ऐलान किया है. जाहिर है ऐसे में कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ सकती हैं. इससे पहले सपा ने मध्य प्रदेश में भी चौहत्तर सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए थे. समाजवादी पार्टी राजस्थान की प्रदेश अध्यक्ष वंदना यादव ने बताया कि समाजवादी पार्टी राजस्थान विधानसभा चुनाव में पांच सीटों पर कांग्रेस को चुनौती देगी. सपा यहां अलवर जिले की राजगढ़, लक्ष्मणगढ़, थानागाजी, धौलपुर, भरतपुर की नदबई और नगर सीट पर अपने प्रत्याशी लड़ा रही है. सपा को उम्मीद है कि यहां पार्टी अच्छा प्रदर्शन करेगी. सपा ने साल दो हज़ार अठारह में हुए विधानसभा चुनाव में भी पांच सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे थे, लेकिन इन चुनावों में पार्टी को किसी भी सीट पर सफलता नहीं मिल पाई थी. पिछले चुनाव में सपा का वोट प्रतिशत सात दशमलव पाँच छह फीसदी तक रहा था. सपा को अब तक केवल साल दो हज़ार आठ में एक ही सीट पर राजस्थान में जीत हासिल हुई थी. इससे पहले मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सीटों को लेकर सपा और कांग्रेस के बीच काफी तनातनी बढ़ गई थी. सपा को सबसे ज्यादा उम्मीद एमपी में ही थी, लेकिन कांग्रेस के साथ गठबंधन नहीं हो पाया, जिसके बाद सपा ने यहां चौहत्तर सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए. राजनीतिक विश्लेषक बताते हैं कि सपा को सबसे ज्यादा उम्मीद मध्य प्रदेश से ही थी, जहां कांग्रेस ने उन्हें एक भी सीट नहीं दी. इसके बाद से akhilesh yadav के निशाने पर भाजपा के साथ साथ अब कांग्रेस भी आ गई. हालांकि दोनों ओर से अभी भी इंडिया गठबंधन में ही लोकसभा चुनाव लड़ने का दावा किया जा रहा है. एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।